हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास फाइव की एसएसटी का चैप्टर NATURAL RESOURCES। मुझसे एक बच्ची ने रिक्वेस्ट की थी कि मैं ये चैप्टर समझाऊं। मेरे पास जो बुक है उसमें ये चैप्टर अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैंने नोट्स प्रिपेयर किए हैं और उससे मैं आपको समझा रही हूँ। होप ये आपको समझ में आए। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए NATURAL RESOURCES क्या होता है। Things that we get from nature are called natural resources. वो चीज़ें जो हमें नेचर से मिलती हैं वो क्या होती हैं, NATURAL RESOURCES होती हैं। जैसे कि sunlight, water, wind, forest, minerals, ये क्या हैं, ये हमें सब नेचर से मिल रहे हैं। तो ये सब क्या है, हमारे NATURAL RESOURCES हैं। अब NATURAL RESOURCES जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, एक तो होते हैं रिन्यूएबल और एक होते हैं नॉन रिन्यूएबल। रिन्यूएबल का मतलब होता है कि आप उनको कितना भी यूज़ करो, कितना भी आप उनको साथ कुछ भी कर लो, तो वो क्वांटिटी में क्या नहीं होते, कम नहीं होते। अब आप सन में बैठते हो, रोज़ाना सूरज निकलता है, सूरज में बैठते हो, ठीक है, धूप सेकते हो, सर्दियों में कितनी धूप सेकते हैं हम, है ना, और ऐसे ही गर्मियों में हम हवा का मज़ा लेते हैं, विंड का मज़ा लेते हैं। तो ये सब क्या है, ये हमारी हैं रिन्यूएबल रिसोर्सेज, जिनको आप जितना यूज़ करोगे वो रिड्यूस नहीं होंगी, कम नहीं होंगी, ठीक है। इसीलिए हम इनको इनएग्जॉस्टेबल भी कहते हैं, ठीक है। याद रखना, रिन्यूएबल को हम इनएग्जॉस्टेबल भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जब हम इसको यूज़ करते हैं तो ये कम नहीं होती, ये नेचुरल होती हैं। जबकि नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज जो होती हैं वो एग्जॉस्टेबल होती हैं, वो एग्जिस्ट करती हैं एक लिमिटेड क्वांटिटी में, मतलब आप उसको जितना यूज़ करोगे वो ख़त्म होती जाएंगी, ठीक है, वो हमेशा आप यूज़ नहीं कर सकते। जैसे कि आप मिनरल्स देखते हो, मेटल्स देखते हो, ठीक है, फॉसिल फ्यूल्स, कोल, पेट्रोलियम, ये क्या है, ये क्वांटिटी के हिसाब से आप यूज़ करते हो और ये एक लिमिटेड क्वांटिटी में ही आपके पास रहती हैं और ये हमेशा नहीं होती हैं। फॉसिल फ्यूल्स आपको पता होने चाहिए, फॉसिल फ्यूल्स किन्हें कहते हैं। फॉसिल फ्यूल्स वो होते हैं जो डेड, जो प्लांट्स और एनिमल्स फॉरेस्ट में रहते हैं, वो कई सालों तक, मिलियंस ऑफ ईयर्स तक वो क्या करते हैं, वहाँ पर एक सड़ते रहते हैं, तो उनसे क्या बनता है, फ्यूल जो बनता है उनको हम क्या कहते हैं, फॉसिल फ्यूल कर, बन, कहते हैं। Dead remains of plants and animals से जो बनता है उसको हम क्या कहते हैं, फॉसिल फ्यूल। नेक्स्ट आते हैं uses of natural resources. Uses क्या क्या है NATURAL RESOURCES के। Things that we use in our daily life derived from natural resources. जो भी चीज़ें हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं वो सब कहाँ से आई हैं, सब नेचुरल हैं, ठीक है, हम NATURAL RESOURCES ही यूज़ करते हैं। कुछ ऐसी होती हैं जिनको हम डायरेक्टली यूज़ कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसी होती हैं जो हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते। तो इसीलिए जो हमने पार्ट्स पढ़े हैं, दो पार्ट्स पढ़े हैं, नेचुरल रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल। तो वही बात है, कुछ तो होती हैं नेचुरल, ठीक है, और कुछ नेचुरल नहीं होती हैं। अब जब आप कोई भी चीज़ यूज़ कर रहे हो, आपको पता है वो सब नेचुरल है, लेकिन कुछ डायरेक्टली यूज़ कर रहे हो, कुछ इनडायरेक्टली यूज़ कर रहे हो। अब वो पढ़ते हैं हम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कैसे होता है।
Some resources can be used directly but some need to be changed from the natural form, such as water can be used directly to produce hydroelectricity. अब आपको ये पता होगा कि वाटर से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, और वो कैसे होता है, आपने देखा होगा जगह जगह पर जहाँ पर दो नदियाँ होती हैं वहाँ पर डैम्स बना दिए जाते हैं और वहाँ से क्या होता है, वाटर इलेक्ट्रिसिटी, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी क्या की जाती है, प्रोड्यूस की जाती है। हाइड्रो मीन्स वाटर, इलेक्ट्रिसिटी का मतलब इलेक्ट्रिसिटी। मैंने इसीलिए इसका मीनिंग लिखा है ताकि आपको इसका मीनिंग पता हो। एक बात हमेशा याद रखना, अगर आप रटोगे किसी चीज़ को आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। अगर आपको कामयाब होना है तो उसके लिए समझना बहुत ज़रूरी है। एसएसटी हो, साइंस हो या कोई भी सब्जेक्ट हो, वर्ड्स को देखो, उसके अकॉर्डिंग उसको समझो, वर्ड्स में ही आंसर छुपा होता है। Fossil fuels need to be refined before they can be used. अब जो फॉसिल फ्यूल्स होते हैं, हमने अभी फॉसिल फ्यूल्स समझा था। फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं, जो dead of remains, dead remains of plants and animals होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, फॉसिल फ्यूल्स होते हैं। लेकिन उनको हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते, उनको हमें रिफाइन करना पड़ता है और ज़्यादा तैयार करना पड़ता है ताकि वो हमारे लिए यूजेबल रहे, हम यूज़ कर सकें उसे, ठीक है। जैसे कि पेट्रोल है, केरोसिन है, डीजल है, ये कहाँ से मिलते हैं, ये सब हमें किससे मिलते हैं, फॉसिल फ्यूल से मिलते हैं। और आपको पता है फॉसिल फ्यूल एकदम नहीं बनता है, इसको मिलियंस ऑफ ईयर्स लगते हैं बनने में। Minerals need to be separated from their ore before they can be used. जो मिनरल्स हैं वो ओर से सेपरेट किए जाते हैं, ठीक है। और जो होती है एक क्रूड फॉर्म, क्रूड फॉर्म होती है, पेट्रोलियम जो होता है वो क्रूड से निकलता है, ये आपको पता होगा। तो वो भी एक जो रॉ फॉर्म है वहाँ से लेकर आपको निकालना है और फिर अपने लिए यूज़ के लिए जो आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो उस लायक बनाना है। तो मिनरल्स कहाँ से निकलते हैं, ओर से निकलता है। ऐसी पेट्रोलियम कहाँ से निकलता है, क्रूड ऑयल से निकलता है। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी बहुत ज़रूरी हैं। Solar energy is used for heating and generating electricity. Solar energy को हम यूज़ करते हैं हीट करने के लिए और जनरेट करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी का। सोलर पैनल्स बहुत ज़्यादा जगह पर लगाए गए हैं, ये आपको पता है, ताकि जो इलेक्ट्रिसिटी है वो हम उसे प्रोड्यूस कर सकें, जनरेट कर सकें। Conservation of natural resources, conserve हम कैसे कर सकते हैं अपने NATURAL RESOURCES का? जितना ज़्यादा प्लांटेशन हो सकता है उतनी ज़्यादा प्लांटेशन लगाएं, मतलब प्लांट्स लगाएं, ठीक है। और कट्स ना करें, ट्रीज़ को बिल्कुल भी कट ना करें, और ऑल्टरनेट रिसोर्स ढूंढे एनर्जी का, जैसे कि सोलर एनर्जी या विंड एनर्जी, ऑल्टरनेट रिसोर्सेज ढूंढने चाहिए। Public means of transport use करना चाहिए ताकि हमारा जो पेट्रोल है वो बच सके। कभी भी हमें पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए, पानी को जो टैप्स हैं उनको खुली नहीं छोड़नी चाहिए, पेपर को रिसाइकिल ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। जो हमने सोलर एनर्जी की बात की है, सोलर एनर्जी को हम कहते हैं रिसोर्स ऑफ द फ्यूचर, क्योंकि सोलर एनर्जी से बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि जापान क्या कर रहा है, डेवलप कर रहा है कार, ठीक है, जो कि सोलर एनर्जी से चल सकती है। तो इसी तरीके से ये इस पर बहुत ज़्यादा रिसर्च कर रहे हैं साइंटिस्ट कि सोलर एनर्जी को हम किस तरीके से अपने फ्यूचर में एक रिसोर्स की तरह यूज़ कर सकते हैं और इससे हम फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि ये एक हमारा नेचुरल रिसोर्स की तरह वर्क करता है, क्योंकि ये सन से डायरेक्टली एनर्जी लेता है और फिर उसको कन्वर्ट करता है। तो अब आप इस चैप्टर को अच्छे से समझ गए होंगे। मैंने जो कंप्लीट चैप्टर था उसको बहुत अच्छे से नोट्स के थ्रू मैंने आपको समझाया है। अगर समझ में आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना, और अगर इसमें कोई चीज़ रह गई हो जो मैंने मिस कर दी हो तो प्लीज़ आप मुझसे कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं आपको बताऊंगी। That's all, thank you.